चारली चैपलिन जिनकी बायोपिक में बेटी ने निभाई मां की भूमिका चारली चैपलिन की आज 137 बर्थेनी वर्षरी है उनका जन्म 16 अप्रेल 1889 को हुआ था चारली चैपलिन ने अपनी एक टिंग से लोगों को दिवाना बना दिया था फिल्मों में कॉमिक सीन्स के लिए उन्हें जाना जाता है आईए जानते हैं चारली चैपलिन से जुड़ी अनसुनी बातें पिंक कविला की खबर के मताबिक 1992 में चारली की बेटी जारल टाइन चैपलिन ने फिल्म चैपलिन में उनकी माँ हैन चैपलिन की भूमिकाने भाई जो की उनकी बायोपिक फिल्म थी चारली चैपलिन का जन्म लंदन में हुआ था उनका बचपन गरीबी में बीता था क्योंकि इस दोरान उनके पिता साथ नहीं थे और उनकी माँ को आर्थिक रूप से बहुत संगहशों का सामना करना पढ़ा चारली चैपलिन की चार पत्निया थी जिनसे उनके ग्यारा बच्चे थे चारली चैपलिन हर फन मौला थे उन्होंने अपनी फिल्मों में लेखन, निर्देशन, निर्माण और अभिने के अलावा, अपनी फिल्मों के लिए संगीत भी तैयार किया खबरों के अनुसार, चैपलिन की मौत के लगभग दो महीने बाद उनकी कबर खाली मिली जान में पता चला कि चैपलिन के कॉप हिन को चड़ा लिया गया है और चोरों ने को फिन लोटाने के लिए 6,00,00,00 की मांग की गई थी चैपलिन की पतनी उना चैपलिन ने यह पैसे देने से यह कहकर मना कर दिया कि चैपलिन मेरे दिल में और स्वर्ग में है